नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एसएससी Graduate Level 2021 का ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरेंगे। दोस्तों पूरा फॉर्म आपको भर के दिखाएंगे, वैकेंसी का डिटेल्स की जानकारी भी देंगे, कौन सा फोटो लगानी है ये भी बताएंगे और करेक्शन का भी इस बार ऑप्शन है और करेक्शन का कितना शुल्क लगेगा ये भी बताएंगे आपको। करेक्शन फ्री नहीं है, करेक्शन का शुल्क लगेगा, पहली बार का अलग शुल्क है, दूसरी बार का अलग शुल्क है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि ये फॉर्म आपको कहाँ पर मिलेगा। तो दोस्तों ये फॉर्म आपको मिलेगा RojgarResult.com पे, एक ट्रस्टेबल, एक पुरानी, एक भरोसेमंद वेबसाइट RojgarResult.com आपको खोलना है। यहाँ पे आप टॉप ऑनलाइन फॉर्म सेक्शन पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। मैं आपको एक वेबसाइट और बता देता हूँ जिसका नाम है SarkariResult.com। गूगल पे जब भी आप SarkariResult लिखते हैं तो चेक कीजिए जो वेबसाइट खुली है उस पर .Com लगा है कि नहीं, क्योंकि इसके नाम से मिलती जुलती बहुत सी नकली वेबसाइटें भी उपलब्ध है, इसलिए सही वाली खोलिए, ओरिजिनल खोलिए। तो सीधा आपको क्लिक कर देना है सीजीएल 2021 फॉर्म पे। बता दें इसके फॉर्म 23 दिसंबर से शुरू हुए और 23 जनवरी को रात में 11:30 बजे खत्म हो जाएंगे। फीस की बात करें तो जनरल ओबीसी की 100 रुपये फीस है, एससी एसटी पीएच और किसी भी महिला कैटेगरी की फीस नहीं है। लेकिन अगर आप करेक्शन करेंगे तो उसकी जानकारी मैं आपको बाद में दूंगा। उम्र 18 है और यहाँ अलग अलग पोस्ट आप देख सकते हैं दी हुई है, किस पोस्ट के लिए क्या एलिजिबिलिटी है। अगर हम बात करें उम्र की सीमा की तो 32 साल जो है केवल जो जेएसओ की पोस्ट है यानी जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर उसमें 18 से 32 साल है, बाकी अधिकतर पोस्टों में 18 से 27 और 18 से 30 है। तो ये पूरा डिटेल्स आप देख सकते हैं। हम सीधा चलते हैं अप्लाई ऑनलाइन पर और बता दें अगर आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है तो उसके लिए मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिख दे दूंगा, बाकी यहाँ पे भी आपको मिल जाएगा कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। अभी मैं जो आपको जो बताने वाला हूँ मैं रजिस्ट्रेशन के बाद वाली चीज़ें बताने वाला हूँ। दोस्तों फॉर्म भरना शुरू करने से पहले बता दें जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो यहाँ से जो न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके मैं थोड़ा मार्कर से आपको बता देता हूँ। ये देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे दिया है न्यू यूज़र। और क्योंकि अधिकतर लोग जो है एसएससी में किसी ना किसी फॉर्म को उन्होंने भरा है, जैसे कि उन्होंने 10+2 भरा है या सीपीएसआई भरा है। अगर आपने इससे पहले कोई भी एसएससी का फॉर्म भरा है तो आपको नया रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, आपको लॉगिन करना। अगर आपको लॉगिन नहीं हो रहा है तो आप यहाँ से फॉरगेट पासवर्ड भी कर सकते हैं अगर आपका पहले से रजिस्टर्ड है तो। बहरहाल मेरे पास लॉगिन है, हम लॉगिन करने के शुरू करते हैं। उससे पहले बता दें इसमें आपको फ़ोटो कैसी लगानी है। और दोस्तों करेक्शन का भी आपको बता देते हैं, फिर हम सीधा फॉर्म भरने चलेंगे। बता दें अगर आप फॉर्म में करेक्शन करेंगे, फॉर्म भरने के बाद यानी कि सबमिट करने के बाद करेक्शन करेंगे तो पहली बार अगर आप करेक्शन करेंगे तो उसमें दो सौ रुपये चार्ज लगेगा और अगर आप उसको दूसरी बार करेक्शन करेंगे तो पाँच सौ रुपये चार्ज लगेगा। यहाँ आप देख सकते हैं किसी भी कैटेगरी हो, कोई भी जेंडर हो, सबकी जो शुल्क है वो सेम है। अब बात करें फोटो की तो फोटो केवल एक तरीके की इन्होंने एक्सेप्ट करके दिखाई है। ये देखिए केवल इस तरीके की अगर आप फोटो लगाएंगे तो ही एक्सेप्ट होगा। अगर आप फोटो में कुछ भी छेड़खानी करते हैं, जैसे कि टोपी वाली फ़ोटो है या ज़्यादा जूम वाली फ़ोटो है या ब्लर्ड फोटो है या टू डार्क फोटो है चश्मे के साथ फ़ोटो है या टेढ़ी मेढ़ी फ़ोटो है या साइड फेसेस की फ़ोटो है, तो अगर आप ऐसी कुछ भी फ़ोटो लगाएंगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो केवल आपको ध्यान देना है, आपको फ़ोटो का बैकग्राउंड लाइट रखना है, दोनों कान आपके स्पष्ट दिखाई देने चाहिए और पूरा चेहरा आपका क्लियर होना चाहिए। तो सीधा हम चलते हैं फॉर्म भरने पर, हम यहाँ पे लॉगिन करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो लॉगिन करने के लिए मैं यहाँ पे जो कैप्चा दिख रहा है उस कैप्चा को डाल देता हूँ एज it is, और यहाँ पे जो मेरा पासवर्ड है वो मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। बता दें अगर आप लॉगिन कर चुके हैं और पासवर्ड मैच नहीं कर रहा तो आप फॉरगेट पासवर्ड करके दोबारा जनरेट कर सकते हैं। मैं लॉगिन करता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। दोस्तों जैसे आप लॉगिन करेंगे आप देख सकते हैं आप डैशबोर्ड पे आ चुके हैं। यहाँ से आपको अप्लाई करना है, लेकिन अप्लाई करने से बता दें जो लोग पहले से रजिस्टर्ड अगर उनको अपने रजिस्ट्रेशन के डिटेल्स में कुछ मॉडिफिकेशन करना है कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन है कुछ भी मॉडिफिकेशन करना है तो यहाँ पे उनको ऑप्शन दिख जाएगा मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन का। आपको अप्लाई करने से पहले अपने रजिस्ट्रेशन की डिटेल्स अगर जो लोग को मॉडिफाई करना है वो यहाँ से मॉडिफाई कर सकते हैं। जिनका रजिस्ट्रेशन अभी हाल में ही किया हुआ है या उनको रजिस्ट्रेशन में कुछ भी बदलाव नहीं करना है तो सीधा उनको अप्लाई पे क्लिक करना है। और साथ ही साथ बता दें इसमें जो आपका स्टेप है ये कई स्टेप है, और जिन लोगों का पेमेंट वगैरह फेल्ड हो जाता है उनके लिए भी यहाँ पे स्टेप दे रखा है। मान लीजिए आपने पेमेंट किया और पेमेंट करने के बाद यहाँ फेल्ड हो गया तो डबल पेमेंट वेरिफिकेशन का ऑप्शन है, वहाँ से आप उसको चेक कर सकते हैं। फॉर्म भरने के बाद फॉर्म का स्टेटस देख सकते हैं, पेमेंट का लिंक यहाँ पे है, और जिन लोगों को ऑफलाइन पेमेंट करना है वो यहाँ से कर सकते हैं। आगे जानकारी मैं आपको दूंगा इस वीडियो में। सबसे पहले हम क्लिक करते हैं अप्लाई पे और आगे बढ़ते हैं। दोस्तों जैसे हम अपना फॉर्म को लॉगिन करेंगे, अप्लाई करेंगे, आप देख सकते हैं हमारी जो बेसिक डिटेल्स है वो सारी डिटेल्स अपने आप आ चुकी है। मैंने आपको बताया अगर आपको इन बेसिक डिटेल्स में कुछ भी चेंजेस करना है तो आप यहाँ पे मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके उसको चेंज कर सकते हैं। जैसे आगे बढ़ेंगे यहाँ पे पूछा आपका सेंटर यानी कि आपको एग्जाम सेंटर कहाँ चाहिए, तो मैंने पहला सेंटर ले लिया है आगरा, दूसरा ले लिया है प्रयागराज और तीसरा ले लिया है मैंने लखनऊ। ये सेंटर आपकी चॉइस है, आप जिस रीजन में अप्लाई करेंगे उसी रीजन के आपको तीन सेंटर चूज करने पड़ेंगे। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे पूछा है कि आप आर्म फोर्स से अगर आपका ऐसा कुछ है तो यस कीजिए, नहीं तो नो कर दीजिए। आगे बढ़ना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे ऑप्शन आ रहे हैं क्योंकि सब जो विजिबल नहीं है तो आप इन सबको नहीं भर सकते, जो जो विजिबल ऑप्शन है उसी को आप केवल भर सकते हैं। जैसे आप आगे बढ़ेंगे यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि आप जो है स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेड टू के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे दूसरा भी दे रहा है। अगर आप इन सब में अप्लाई करना चाहते हैं जिसमें आपको मैंने दिखाया था अलग अलग वो दिया हुआ है, अगर आपके आपके हिसाब से डिग्री है तो आप उसमें कर सकते हैं, लेकिन उसमें आपको यहाँ पे यस करना पड़ेगा। यहाँ पूछ रहा है एज रिलैक्सेशन, जैसे बहुत से O B C S C S T candidate है जिनको उम्र में छूट चाहिए, अगर आपको उम्र में छूट चाहिए तो आपको यहाँ पे यस करना पड़ेगा और यहाँ पे उस कोड को डालना पड़ेगा। अगर आपको उम्र में छूट नहीं चाहिए तो आप सिंपली नो कर दीजिए। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे आपकी क्वालिफिकेशन पूछा है, यानी कि आपकी जो मैक्सिमम क्वालिफिकेशन है वो क्या है। मान लीजिए आपका एम कॉम है, एम सी ए है, सी ए है, बी कॉम, बी एस सी, जो भी आपका क्वालिफिकेशन है आपको यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे आपको अपना स्टेटस डाल देना है, ग्रेजुएशन है या इक्विवेलेंट है, मैंने ग्रेजुएशन डाल दिया। आगे बढ़ते हैं, जैसे आगे बढ़ेंगे यहाँ पे आपको अपना क्वालिफिकेशन का जो डिटेल्स है वो डालना पड़ेगा। पास आउट है कि अपीयरिंग है, पास आउट है तो कब आपने जो है पास आउट किया है ग्रेजुएशन, आपने किस स्टेट से पास किया है, नेक्स्ट आपका जो यूनिवर्सिटी का नाम है वो कौन सा है। दोस्तों बता दें बहुत सी यूनिवर्सिटी के नाम इसमें नहीं उपलब्ध है, अगर आपको यूनिवर्सिटी का नाम नहीं मिलता तो आपको बिल्कुल लास्ट में आना है। यहाँ पे आपको अदर ऑप्शन मिल जाएगा, अदर ऑप्शन क्लिक करके आपको यूनिवर्सिटी का नाम जो है अपना जो है यहाँ पे रोल नंबर डाल के आगे बढ़ जाना है। आपको नाम डालने का ऑप्शन नहीं आएगा, अगर आपको नाम नहीं मिलता है तो आपको इस कंडीशन में आपको यहाँ पे इस तरीके से करना पड़ेगा। हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे अपना हम रोल नंबर डाल देते हैं।
आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे हमने अपना परसेंटेज डाल दिया, सीजीपीए है तो सीजीपीए डाल सकते हैं। यहाँ पे पूछ रहा है आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन डीओबी के बाद शेयर कर दें, बिल्कुल हम यहाँ पे यस कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं। जैसे थोड़ा आगे बढ़े वहाँ पे हमारा एड्रेस आया, एड्रेस हमने चेक कर लिया, एड्रेस हमारा सब कुछ सही है। यहाँ पे आपको फोटो और सिग्नेचर अपलोड करनी है। बता दें जो फोटो अपलोड होनी है आपकी वो चौबीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस के बाद की होनी चाहिए। मैंने आपको फोटो का सैंपल दिखाया था कि आपको फोटो किस तरीके से चाहिए, मैं आपको फिर दिखा देता हूँ कि फ़ोटो आपको कौन सी लगानी है। तो मैं आपको यहाँ पे देख सकते हैं, मैं यहाँ पे फ़ोटो दिया है, इस तरीके की फ़ोटो लगानी है और सिग्नेचर जो आपको लगाना है वो रनिंग हैंड में लगाइएगा, बिल्कुल भी ब्लड वगैरह मत लगाइएगा, तो बिल्कुल क्लियर लगाइएगा ताकि, क्योंकि आपने सुना होगा अभी रिसेंटली बहुत से एसएससी के फॉर्म जो है रिजेक्ट होते हैं इन्हीं कारणों से। तो आपको बिल्कुल जो फोटो लगानी है उसमें आपके दोनों कान स्पष्ट दिखाई देने चाहिए। तो यहाँ पे मैं फ़ोटो लगाता हूँ और सिग्नेचर लगाता हूँ। बता दें फ़ोटो का जो साइज़ है वो 20 से 50 केबी के बीच होना चाहिए। अगर आपका फ़ोटो का साइज़ 20 से 50 केबी के बीच नहीं है और सिग्नेचर का साइज़ 10 से 20 केबी, तो आपको RojgarResult खोलना है। और यहाँ पे आप देखेंगे रिसाइज और फोटो सिग्नेचर का ऑप्शन है। मैं आपको एक फ़ोटो करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे फ़ोटो अपनी अपलोड करता हूँ। दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ फोटो लगाई, बता दूँ ये फोटो का साइज़ मेरा 50 केबी से ज़्यादा है, तो मुझे क्या करना है, इसको 50 केबी से कम करने के लिए इसका थोड़ा सा विड्थ और थोड़ा सा हाइट मुझे कम करना पड़ेगा। अगर आपका कम है तो आप उसको ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि 20 से 50 केबी होनी चाहिए। मेरी जो फोटो है वो इक्यावन केबी की, तो मैं यहाँ इसको 300 कर लेता हूँ और यहाँ पर भी इसको 300 कर लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर रिसाइज पे क्लिक करूँगा और रिसाइज पे क्लिक करते हुए यहाँ पर डाउनलोड इमेज का ऑप्शन आ जाएगा। मैं यहाँ पर इसको सेव कर लूँगा। सेव करने के बाद मैं इसको जो है देखता हूँ कितने एमबी की हो गई, तो देख सकते हैं कि यहाँ साइज जो इसका घट, ये देख सकते हो दोस्तों इसका साइज जो अट्ठाईस के बी हो चुका है। मैं इसको लगाता हूँ। फोटो लगाते ही मैंने आप देख सकते हैं फोटो तुरंत आ चुकी है। इसी तरह आपको सिग्नेचर भी लगाना है। अगर आपको साइजिंग सेट करने में दिक्कत है तो मैंने आपको बताया आप RojgarResult.com पे जाके इसको ऑनलाइन जो है रिसाइज भी कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको रिसाइज टूल्स का लिंक भी जो है दे दूंगा। तो आप देख सकते हैं मेरा फोटो और सिग्नेचर दोनों ही जो है अपडेट हो चुका है। हम यहाँ नीचे बढ़ते हैं, यहाँ पे कैप्चा आ रहा है, इस कैप्चा को हम डाल देंगे और आगे बढ़ेंगे। जैसे हम इसको यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे पूरा फॉर्म जो है प्रीव्यू होकर आएगा, तो हम प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं। दोस्तों प्रीव्यू पे क्लिक करते हुए आपके पास एक मौका है कि आप इस फॉर्म को अच्छी तरीके से चेक कर लीजिए, कहीं कोई गलती तो नहीं रह गई। अगर कोई भी गलती है तो आप इसको मॉडिफाई कर सकते हैं। मैं आपको नीचे ले जाता हूँ। जैसे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, एक एडिट एक मॉडिफाई और दूसरा जो है सबमिट का। अगर आपके फॉर्म में कोई भी गलती है तो आपको एडिट करना है। अगर आपको लगता है सब कुछ सही है तो यहाँ पे ग्रीन वाला जो बटन दिख रहा है सबमिट का, उस पर क्लिक करके आगे बढ़ना है। तो मेरा सब कुछ सही है, मैं सबमिट करता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। दोस्तों जैसे हम सबमिट करेंगे यहाँ पे लिख के आ जाएगा application form is provisionally accepted. लेकिन दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है कि आपका फॉर्म जो है कंप्लीट हो चुका है, अभी आपका फॉर्म बचा है, क्योंकि अभी आपको यहाँ पे पेमेंट करना है। जो केवल बता दूँ पेमेंट किसको करना है, केवल ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, जनरल वालों को ही पेमेंट करना है। जो भी महिला अभ्यर्थी S C, S T, P H उनको जो है पेमेंट नहीं करना, उनको सीधा यहाँ प्रिंट वाले ऑप्शन पे जाके अपना प्रिंट निकाल लेना है। लेकिन बाकी लोग अगर पेमेंट नहीं करेंगे तो उनका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होगा और उनका एडमिट कार्ड नहीं आएगा। साथ ही साथ बता दें अगर आपका पेमेंट करने के बाद आपका पेमेंट कट जाता है और यहाँ पे स्टेटस पे नहीं शो करता है, दोबारा पेमेंट का ऑप्शन आता है, तो आपको परेशान नहीं होना है। आपको यहाँ पे डबल पे वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट है, वहाँ से आप जाके जो है अपना चेक कर सकते हैं और पेमेंट स्टेटस का भी ऑप्शन दिया। तो चलिए दोस्तों पेमेंट का आपको ऑप्शन दिखाते हैं।
तो यहाँ पेमेंट करते बाद आपका ये फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिए।